नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, पिछली बारिश 26 नवंबर 2023 से 6 दिसंबर के मध्य तक छुटपुट रूप से होती रही है, जिसके कारण जो लहसुन की फसल है उसमें ज़्यादा काफ़ी मात्रा में पीलापन आ चुका था। कुछ किसान भाइयों ने बहुत प्रकार के ट्रीटमेंट किए। मैंने भी एक वीडियो अपने इसी चैनल पे अपलोड किया था, यदि आपने वो नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा। मैंने उसमें कारण और निवारण के बारे में बताया था। फिर भी कुछ किसान भाइयों की ये समस्या आ रही है कि कुछ दिनों तक तो फसल में हरापन आ चुका था, लेकिन फसल जो वापस पीली पीली दिखाई देने लगी है, पत्तियों की नोक सूख रही हैं, तो इसका कारण क्या है तथा निवारण क्या है, यही आज इस वीडियो में जानेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। किसान साथियों, लहसुन में पीलापन आने के कारण मैंने आपको उस वीडियो में बताए थे, उनमें से एक कारण होता है किसान साथियों, ज़मीन में Lahsun ki jad me kida lagna. यह एक ऐसी समस्या है किसान साथियों जो साल दर साल बढ़ती जा रही है। यदि आपने पिछले वर्ष वहीं पे लहसुन लगाया था तो इस वर्ष आपके लहसुन की फसल में और यह समस्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। जैसे ही कोई आप कीटनाशक ज़मीन में डालते हैं और इरिगेशन करते हैं, उसके बाद कुछ दिनों तक तो आपकी फसल में हरापन आ जाता है, लेकिन जैसे ही आपकी जो भूमि सूखने लगती है फिर से उसमें पीलापन आने लगता है। किसान साथियों, इसका मेन कारण ये है कि जैसे ही आप कोई इंसेक्टिसाइड ज़मीन में डालते हैं, उसके प्रभाव से क्या होता है कि वो कीट है वो ज़मीन में नीचे चला जाता है, और जैसे ही उस इंसेक्टिसाइड का प्रभाव कम होता है, यानी उस दवाई का प्रभाव ख़त्म होता है या कम हो जाता है, वो कीट फिर से जड़ों के पास सक्रिय हो जाता है और फिर से जड़ों को कुरेदने लगता है, खाने लगता है, उनका रस चूसने लगता है। इस बार जो समस्या आ रही किसान साथियों, वो मेगट कीट की नहीं है, जिसे कि आप मेगट कीट समझ रहे हैं प्याज का या गार्लिक का, वो मेगट कीट नहीं है, वो एक धागानुमा अलग ही प्रकार का कीट है जो कि एक नई समस्या है और अभी तक इसे किसी भी दवाई द्वारा नहीं मारा जा सकता है। किसान साथियों, ऐसा कोई अभी तक टेक्निकल नहीं बना है जिसके प्रभाव से आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी। जैसे ही आप कोई भी कीटनाशक ज़मीन में डालोगे, यह कीट असक्रिय होकर ज़मीन में नीचे चला जाता है। जैसे ही आपकी दवाई का असर ख़त्म होगा, फिर से आएगा, फिर से आपकी जड़ों का रस चूसेगा, उन्हें काटेगा और आपके पौधे को ख़राब करेगा। इस प्रकार यह समस्या आ रही है। तो किसान साथियों, यह समस्या तब ज़्यादा आती है जब आपके पौधे छोटे होते हैं। उस समय आपको काफ़ी मात्रा में देखने को मिलते हैं, पौधे पीले पड़कर सूख जाते हैं, क्योंकि उनमें जो रूट यानी जड़ें होती हैं वो कम होती हैं और जिसके कारण पौधे को खुराक मिल नहीं पाती हैं। थोड़ी बहुत जड़ें होती हैं वो भी वो कीट खा जाता है या उनका रस चूस लेता है, जिसके कारण पूरा पौधा ही सूख जाता है। लेकिन जब आपकी फसल बड़ी हो जाती है, महीने डेढ़ महीने दो महीने की हो जाती है, उसके बाद आपकी फसल तो सूखती तो नहीं है, लेकिन ये पीलापन उसमें बना रहता है और आपकी फसल को नुकसान होता रहता है। जैसे ही आपने फिर से कीटनाशक डाला, फिर वो प्रभावहीन होगा और फिर से आपकी लहसुन की फसल में आपको पीलापन दिखाई देने लगेगा। तो किसान साथियों, इसका निवारण यही है कि आप समय समय पर कीटनाशक का ड्रेंचिंग के ज़रिए प्रयोग करते रहें। ज़्यादा महंगे कीटनाशक की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस कीट को मारा ही नहीं जा सकता। अभी तक तो ऐसा ही प्रयोग हुआ है, देखा गया है कि इस कीट की मृत्यु होती ही नहीं है किसी भी इंसेक्टिसाइड के प्रयोग द्वारा। हेवी से हेवी, महंगा से महंगा कीटनाशक भी किसान भाइयों ने डालकर देखा है, लेकिन उनके जो प्रयोग किया है उनका जो परिणाम आया वो भी नगण्य है। तो इस हिसाब से जो सस्ता कीटनाशक है किसान साथियों, जैसे कि क्लोरोपाइरीफास पचास ईसी, इसे आप ले सकते हैं पाँच सौ एम एल तक फुल डोज है इसका। इससे ज़्यादा आप लेते हैं तो आपकी ज़मीन भी ख़राब हो सकती है, आपकी फसल भी ख़राब हो सकती है। तो 500 एम एल तक का फुल डोज है, वैसे सामान्य रूप से 300 से 500 एम एल ही चलता है। और आप इसे एक सिंचाई में दें, एक सिंचाई छोड़ दें, दूसरी सिंचाई में या तो क्लोरोपाइरीफास के साथ किसी और का कॉम्बिनेशन कर दें या फिर आप कोई दूसरा इंसेक्टिसाइड ही लें। और इस प्रकार जब आखिर तक देते रहेंगे एक एक दो दो सिंचाई को छोड़कर, तो किसान साथियों आपके जो समस्याएँ हैं वो नहीं आएगी। तो किसान भाइयों, इस प्रकार इस कीट से अपनी फसल को आप बचाते रहें और अपनी फसल की देखरेख करते रहें। कभी-कभी क्या होता है, फंगस के कारण भी आपकी जो फसल है उसमें पीलापन आने लगता है। लहसुन की जड़ में फंगस लगने के कारण किसान साथियों उसमें मेगट कीट का प्रकोप भी हो जाता है, क्योंकि फिर लहसुन का कंद सड़ने लगता है और उसमें मेगट कीट के प्रकोप से लहसुन का पूरा पौधा ही सूख जाता है। तो ना तो आप उसमें फफूंद लगने दें और ना ही ज़मीन में कोई लहसुन की जड़ में कोई कीट लगने दें। समय समय पर आप फंगिसाइड का और इंसेक्टिसाइड का ज़मीन में ड्रेंचिंग के ज़रिए प्रयोग करते रहें। आपको हर सिंचाई में ये देने की ज़रूरत नहीं है, इससे एक तो लागत भी बढ़ेगी और हो सकता है आपकी फसल को कोई नुकसान भी हो जाए। एक दो सिंचाई छोड़ के एक दो सिंचाई में आप दिए इनको और इस प्रकार अपने पूरी फसल अवधि के दौरान इनका प्रयोग करते रहें। किसान साथियों, आज की वीडियो में इतनी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि दी हुई जानकारी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अन्य दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ताकि उन्हें भी इस जानकारी का लाभ हो। किसी भी प्रकार की खाद, दवाई, फर्टिलाइज़र, इंसेक्टिसाइड, फंगिसाइड का प्रयोग करने से पहले कृषि सलाहकारों की सलाह अवश्य लेवे और फिर उनसे प्रयोग करें। तो किसान साथियों, आप अपनी फसल की जो इनके अत्यधिक प्रयोग से हानि हो सकती है उनसे बच सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।